आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा आखिर इंडिया में एक चीपिस्ट वेवोस्टिंग सर्विस कैसे खरी सकते हो आप लोग बहुत ही ज्यादा सस्ते में ठीक है और एक अच्छा डिलाइवल वेवोस्टिंग है जिसका नाम होस्ट कर ले मेरा यह पर्सनल चॉइस है मैं इस पर दो तिन साइट से रन करता हूं ठीक है और मुझे इसका जो प्राइज है वो भी काफी पर्चा लगता है तो वस्ट कर ले को मैं बहुत दिनों से यूज़ कर रहा हूं करीबन एक दो साल दो साल नहीं हुआ है कम से कर देट साल से मैं इसको यूज़ कर रहा हूं ठीक है और हर मैंने कुछ ना कुछ ओफर्स इसका निकलते रहता है ठीक है तो आब अगर आप एक होस्टिंग साइट खोज रहे हो इंडिया में वह भी चीपेस्ट और स थोड़े offers और भी मिले तो यह हुष्ट कर लें साइट ऐसे open हो जाएगा जब भी आप इसको खोलोगे फिक नीचे description में या top comment पर आपको link मिल जाएगा उस पर क्लिक करके site open कर लेजिगा उसकी बाद देखिए यहां पर आपको my account पे जाना है और sign up कर लेना है आपके details डाल तो street address आपको डाल देना है this is required fields हो रहा है यह optional field होता है street address 2 इसको नहीं भी डालना है तो चलेगा city डाल लिजेगा state डाल लिजेगा और pin code डाल लिजेगा अगर country इंडिया है तो डालीगा मुझे नहीं लगता है कोई इस वीडियो को out of India देख रहा है अगर देख रहा है तो सारे country में available है ठीक है यह service और एक बात बता हूँ आपको अगर इसमें आप other कर दीजेगा या कुछ भी कर सकते हो कोई फर्सक नहीं परता है अगर आप usd में payment करना चाते हो तो usd select किजेगा otherwise inr पे किजेगा यहाँ पर password आपको देना है eight digit का minimum password देना है ठीक है और यहाँ प दिखाता हूं फिर आपको कुछ इस तरह से आपके home page को open हो जाएगा यहाँ पर आपको एक pop-up notification मिलेगा अपना email address verification करने के लिए तो मैंने औरेड़ी एक email address verify कल लिया है मेरा इस account में ठीक है तो मैं अभी फिला register करके नहीं दिखाऊंगा नहीं से क्योंकि मैं अभी अभी अपना दूसरा site बनाने के लिए account बनाए हूं तो मैं इसमें आपको दिखा देता हूं आगे क्या करना है हमें कैसे hosting account खरिता है और domain खरिता है मैं यह भी दिखाऊंगा तो guys अभी domain registration में एक offer चल रहा है आप लोग देख सकते हूं यहाँ पे offer का pop-up आ रहे है ठीक है तो यह offer बस इसमें चल रहा है तो मैं भी एक सोच रहा हूं कि इस वारे domain पर एक site बनाया जाए ठीक है क्योंकि काफी सस्ता है और उपर से 55% off मिलेगा ठीक है एक promo code उसकर करके तो guys मैं यहाँ पर अपना site बनाऊंगा जिसका नाम है buycaro.info तो चलिए info वाला domain हम लोग लेंगे तो इसको search domain पर आपको click करना है जो भी आपको यहाँ पर अपना website का नाम रखना है वो यहाँ पर डालके search किजिएगा जैसे आप देख सकते हो buycaro.com is unavailable मतलब यह available नहीं है किसी और ने ले दिया इसको तो हम लोग को buycaro.com चाहिए भी नहीं हम लोग को buycaro.info चाहिए अगर आपको .com, XYZ, ICU कुछ भी चाहिए तो आप लोग ले सकते हो ठीक है कोई दिक्र नहीं है मैं info से काम चलाऊंगा अभी और यहाँ पर add to cart पे click करने के बाद यहाँ पर आपको check out पे जैसे guys click हो जाता है तो आपको कुछ इस तरह से option मिलता है यह देखी buycaro.info यह आपको site बन hosting service आप host कर ले में ही लेना चाते हो तो यहाँ पर default site दिया गया है default name servers दिया गया है sorry ठीक है तो इसको कोई changes नहीं करना है अगर आपका website किसी और hosting service में आप ले रहे हो ठीक है तो आपको यहाँ पर changes करना होगा फिलाल हम लोग host कर ले में ही अपना domain और hosting लेंगे और इसी मे site बनाएंगे तो हम लोग यहाँ पर default रहने देते हैं और continue पर click करते हैं guys continue पर click करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो 99 का जैसे domain मिल रहा था और 5.94 रूपीज यहाँ पर payment gateway चार्ज ले रहा है यानिकि 6% ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे एक domain तो हमने अपने cart में add कर लि 99 तो हर तरह की option मिलते हैं यहाँ पर 99 वाला में क्या होगा single website बनेगा इस hosting में ठीक है 10GB का SSD space disk मिलेगा और 25 के यह बात बहुत important है कि एक मेना में 25,000 user ही आपके site में आ सकते हैं तो ध्यान रखेगा यह वाला देखके अगर आपको ज्यादा user चाहिए अपने site में तो आप 199 या आगे का plan ले सकते हो फिलाल गाईज मैं आप लोगो इतना बताऊंगा आप लोग जब start करोगे site को तो 99 वाला ही दीजिए बाद में अगर बहुत सारे visitor आने लगे तो आप इसको upgrade भी करवा सकते हो अपने hosting plan को further plans में ठीक है तो अभी simply हम लोग order now पर क्लिक करेंगे और ह हमारा काम बन जाएगा 25,000 user में तो जैसे देखें यह वाला domain हम लोग use करेंगे है buy.info क्योंकि यह वाला domain मैं ले रहा हूं ठीक है तो यहाँ पर आपको ऐसे option मिलेगा use a domain already in my swapping card तो use पर क्लिक करना है आपको अगर आप कोई odd domain लेना चाहते हो register a new domain क्लिक कर सकते हो यह जब host कर लेके service में ही मैं domain और hosting दोनों ले रहा हूं तो मुझे कोई दिकत वाली बात नहीं है use पर क्लिक करता हूं use पर क्लिक करने के बाद guys यहाँ पर कुछ इस तरह से आ जाता है ठीक है और यह देखें यह सब आप लोग ले सकते हो otherwise नहीं भी ले सकते हो यहाँ पर प्र है ठीक है तो यहाँ पर continue पर क्लिक करते हैं तो guys आप लोग यहाँ पर और एक चीज़ देख सकते हो यहाँ पर जो promo code है वह already लग चुका है ठीक है और यहाँ पर आप देख सकते हो 99.99 रुपीज टोटल होता है 198 और 8 रुपीज payment gateway charge और यहाँ पर क्योंकि यह promo code लग चुक लोग की minus हो गया और आपको प्रोमो कोड अगर यह April मंत का प्रोमो कोड है April 2019 का अगर आप यह वीडियो कोई और मंत में देख रहे हो तो घबराइए मत आपको यह प्रोमो कोड तो यूज नहीं होगा लेकिन यहाँ पर आप देखे यह अंकल का पर क्लिक केजिए और अगर आपको सो हो जाएगा ठीक है तो हर मैने यह लोग प्रोमो कोड देता है इसी दिए मुझे यह साइड मत पर यह सर्विस इन यह पर चेक out पर क्लिक करना है वह हम लोग अपना कंप्र हम लोग अपना काम करेंगे मत यहाँ पर देख सकते हो ऊपर में एड्रेस बाद्र आगिया जो भी address था यहाँ पर कुछ नहीं करना है यहाँ पर PayPal option से अगर आप पे करना चाते हो तो कर सकते हो अदर्वाइस Net Banking Paytm Credit Card यह सब कर सकते हो I have read and agreed to terms and condition complete order पर आप कर सकते हो तो यहाँ यह करने के बाद complete order पर आपको क्लिक करना है और थोड़ा सव वेट किजिए ताकि payment gateway open हो जाए ठीक है तो थोड़ा सव वेट करता हूं payment gateway open हो जाएगा और आप किसी भी method से pay कर सकते हो तो फिलाल ccaway new का कोई coupon code नहीं है मेरे पास यहाँ पर आप लोग इतना देखिए यहाँ पर आप लोग क्रेडिट का डिविट कर साड़ा option मिलता है ठीक है मैं अभी फिलाल ptm से करूंगा तो make payment पर मैं click करता हूं ठीक है और यहाँ पर आपको login करने है अपना ptm id जैसे कि अगर मेरा login है या नहीं वो check हो रहा है भी ठीक है तो थोड़ा सो वेट करता हूं नहीं है तो मैं यहाँ पर login करूंगा अपना ptm mobile number देता हूं मैं तो guys मुझे यहाँ पर otp receive हो चुक है मैं यहाँ डाल देता हूं otp ठीक है जो भी otp आया है और login securely पर click करता हूं यहाँ पर click करने के बाद आप लोग देख सकते हूं मेरे ptm wallet balance में उतना पैसा है जिससे मैं यह payment कर सकता हूं तो यहाँ पर pin out पर simply click कर दिजिए आप लोग और यहाँ पर processing होने start हो जाएगा तो guys मेरे ptm account से मुझे message मिल चुका है कि मैंने payment कर दिया है और यहाँ पर थोड़ा सो wait करना है आप back मत click किजिएगा इस page पर आने के बाद ठीक है back click करने से आपको payment cancel हो सकता है फिर लेने का देना पर जाएगा तो थोड़ा सो wait करना ही सह तो जब तक यह automatically open नहीं हो जाता है payment process नहीं हो जाता है तब तक यह कुछ इस तरह से open होके रहेगा तो यहाँ चलिए payment process होने के बाद बात करते हैं तो guys आप लोग यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर मुझे अपना order number मिल चुका है यानि कि order confirm हो चुक है order confirmation मिल चुका है अब यहाँ पर हमें home पर जाने के बाद यहाँ पर my account पर click करना है जैसे आप लोग my account पर click करके आओगे तो आपको अपना dashboard दिख जाएगा थोड़ा स नहीं होगा जश्ट आपको इतना करना है आपको अपना c-panel open करना है और एक site register करना है ठीक है sorry एक website बनाना है ठीक है तो मैं आप लोग को दूसरे वीडियो में बताने वाला हूं कि एक hosting खरीदने के बाद उसमें wordpress कैसे install करते हैं ठीक है और wordpress में site कैसे बनाते हैं तो यह इसका part 2 यानि कि कैसे अब hosting खरीदने के बाद हम लोग website बना सकते हैं ठीक है तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ अगर वीडियो आपको helpful लगा तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आप लोग हमेंसा कुछ ना कुछ नया सीको और educational वीडियो ही इस ग्रो कर सकते हैं अपने अंदर तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ तब तक लिए श्टापिए थांक्यू टेक्यू टेक्यू टेक्याइब